Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. बेटा 6th क्लास की हम वर्कशीट कर रहे हैं 19 9 तारीख की English मीडियम की। तो यहाँ पर हमारे पास पहला क्वेश्चन जो हमें समझना है वो देखिए क्या है। और अगर आपको वीडियो सोल्यूशन पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कि चार इंपॉर्टेंट पैरेलल ऑफ लैटिट्यूड्स हैं किसके बीच में बेटा? ये जो ज़ीरो डिग्री है इक्वेटर, नॉर्थ पोल 90 एन और साउथ पोल जो नीचे होता है 90 एस के बीच में। एक तो है जिसमें पहला और दूसरा वो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो कि नॉर्थर्न हेमिस्फेयर के पास है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन जो कि साउथर्न हेमिस्फेयर के आसपास है। ये इसके बीच में जो एरिया आता है इसे हम कहते हैं टॉरिड जोन, क्योंकि यहाँ पर साल में एक बार ज़रूर बिल्कुल सिर के ऊपर सूरज पहुँच जाता है। इसके बाद दूसरा जोन जो उन्होंने लिया है वो लिया है साढ़े छियासठ डिग्री वाला, यानी ये वाला जोन। इस जोन को हम लोग कहते हैं टेम्परेट जोन, क्योंकि इसमें ओवरहेड सन कभी भी नहीं आता और जैसे जैसे आप पोल्स की तरफ चलते हो तो टेम्परेचर भी है, सन का जो एंगुलेशन है वो कम हो जाता है। आखिरी जोन होता है वो होता है ये वाला, अंटार्कटिक सर्कल से साउथ पोल और आर्कटिक सर्कल से नॉर्थ पोल। इसको कहते हैं फ्रिजिड जोन। इसमें होराइजन से ऊपर कभी दिखता ही नहीं आपको सूरज ठीक से, तो ये हमेशा क्या रहेगा, बहुत ही ठंडा रहेगा। अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन था write the three heat zones of earth. तो क्या क्या लिखेंगे आप, torrid zone, temperate zone and frigid zone. तो आप इसमें लिख देंगे सबसे पहले टॉरिड जोन, दूसरे नंबर पे टेम्परेट जोन और तीसरे नंबर पे frigid zone. So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel, keep supporting us, do like and share our videos.